क्या अगर आप सब बच्चों ने समझा हो कि हम कोई चीज लेने जाते हैं तो उस पे प्राइस लिखा हुआ होता है जो घ्राइस लिखा होता है उसे मार्ड प्रायस बोलते है प्रेंट प्रैस लेबल प्राइस जो भी चाई कह लीजो टेग जो उसमें लगावा तो वो हमारा है मार्क प्राइस अब आप जाते हैं शौप पे शौरूम में और वहां लिखावा है सेल, डिसकाउंट हम पूछते हैं भई कोई डिसकाउंट है क्या वो कहता है 20% डिसकाउंट अब मान लो वो सो रुपे की चीज है तो उसका मार्क प्राइस हो गया सो रुपे आपको 20% डिसकाउंट दे रहा है तो आपने उससे लिया 80 रुपे का सीदी सी बात है 20% on 100 is 20 रुपीज तो 80 रुपीज में आपने उससे खरीदा तो अगर आपने 80 रुपीज में खरीदा तो उस सेलर का उस शौप की पर का सेलिंग प्राइस 80 रुपीज है यह हो गया सेलिंग प्राइस लेकिन आप सब बच्चे मुझे बताओ जो 100 रुपीज था लिखा हुआ क्या इतने में ही वो चीज लेके आया होगा उसने जो खरीदी होगी दुकानदार ने क्या 100 रुपे की खरीदी होगी और जितने की वो खरीदी होगी उस पे हमें डिसकाउंट देगा वो अगर उस पे डिसकाउंट देगा तो उसे लॉस हो जाएगा तो होता क्या है label price अलग होता है और cost price अलग होता है तो उसने जाहिर सी बात है उतने price में नहीं खरीदी तो cost price होगा अलग cost price यहां लिख लेंगे प्राइस यहां लिख लेंगे यह है कॉस्ट प्राइस मान लो सपोस करो उसने 60 रुपीज की खरीदी तो जो उसका प्रॉफिट और लॉस देखना है सब बच्चे ध्यान से समझ लिजे वो देखेंगे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के बीच में यह बच्चे 60 में खरीदा था 80 में बेच दिया तो 20 रुपे का प्रॉफिट हो रहा है कितना परसेंट हो रहा है परसेंटेज निकाल लेंगे बाद में सुचेंगे लेकिन अगर डिस्काउंड देखना है तो डिस्काउंड देखा जाएगा हमेशा मांक प्राइस और सेलिंग प्राइस में कहने का मतलब यह है कि इन दोनों में कॉस प्राइस में और मांक प्राइस में डारेक कभी भी रिलेशन दिया नहीं होता ठीक है कोई डारेक रिलेशन नहीं होता जब तक कि दिया न जाये question mention करेगा वो कि वही मांक प्राइस is 20% above the cost price तब तो हम कहेंगे Otherwise, इन दोनों में कोई relation नहीं होता, अगर relation नहीं होता, और हमें cost price से mark price जाना है, तो हम वाया selling price ही जाएंगे, पहले cost price से selling price, selling price से mark price, और अगर वापस आना है, तो वापस इसी तरह से आएंगे, mark price से selling price, selling price से cost price, सर समझ में आया? अब देखो question, question देखो तो अपना हम समझ में आजाएगा, यह हमारे पास है, देखो, छोटा सा question देखो, कि हम कैसे किस तरह से flow में जाएंगे? देखो सब बच्चे, बहुत छोटा सा question है, तो आपके दो टॉपिक कूरे हो जाएंगे, फिर आराम से आप इस पर questions कर सेगे, यही level रहता है, जो मैं आप आप से discuss कर रहा हम, यह मैं पास, अब इंशाल्ला आज आपके उसमें reasoning के और GK के questions एड़ करूंगा, Google Classroom में, तो उ देखो बच्चे सब बच्चे अब आप ध्यान से, नहीं यह तो हम कर चुके, यह वाला नहीं, यह तो last class में हमने discuss किया था, देखे, यह question Yes भई, a fan is listed at 150 and a discount, अब मैं आपको basic भी बताऊंगा, जिन बच्चों नहीं सीखा था, पहले question समझ लेते हैं, question a fan is listed at 150, तो 150 हमारा list price है, list price कहिए, mark price कहिए, label price कहिए, जो भी कहिए, जो वहां हमें दिखाई देता है and discount of 20% is given, और इस पे 20% discount दिए है, यह आप से कहरा, आप से कहरा, selling price बताओ, तो इसमें तो सिफ selling price कूछ रहा है, okay, कोई बच्चा बताएगा मुझे 150 का 20% क्या होता है, जिन बच्चों की पहली किलास है, वो समझ लें बिटे, कि 150 जो है हमारा, यह 100% है, अभी decimal यहां लगावाए, यह 150 के बाद, अगर decimal में यहां लगा दू, तो यह हो जाएगा 15, तो यह रह जाएगा 10%, अगर मैं decimal यहां से अटाके यहां लगा दू, तो यह हो जाएगा 1.5, तो यह जाएगा 1%. तो 150 का 1% 1.5 रुपिया होता है, 1.5, 150 का 10% 15 रुपीज होता है, तो अगर 10% 15 है, तो उसका डबल 20% सीधा-सीधा 30, तो 150-30 is 120, calculate करने की भी जरुवत नहीं है, और अगर calculation की जरुवत पढ़ रही है, तो मैंने आप से कहा था, जो भी चीज होती है, वो अपने आप में 100% होती है, उसमें से 20% discount दे दिया, तो हमारा 80% बचा, तो हमारा जो selling price होगा, वो 80% होगा mark price का, यह मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ, और वाइस question तो हम सौल को चोगे, तो हमारे पास आएगा 80% of mark price, 150, तो 50 से 2, 50 से 3, और 2 से यह 40, और 43 जा 120, तो 120 is my selling price, यह हमारे पास, देखो एक question और देखो, जो मैं समझा रहा हूँ, उसमें किसी बच्चे को problem हो, तो please पूछेंगे अब, शर्माएंगे नहीं, यह देखो, एक question अच्छा सा दे रहा हूँ, अब आप बताओ, जिस cost में आप फरीदते हो, उसे आप क्या कहते हो, cost price, cost price, हाँ, तो हमारा cost price हो गया बिटे, 450, okay, and fix its list price in such a way, और हमने उसका एक list price रख दिया, कितना रखा पता नहीं, in such a way that after allowing a discount of 10%, क्या आपने उस पे 10% discount दिया, minus 10, he earned say profit of 20%, उसको 20% का profit हो रहा है, discount देने के बाद 20% का profit हो रहा है, सब बच्चे जड़ा ध्यान से, अगर पीछे आवाज आ रही है बिटे तो please mute कर लीजे, 20% का profit हो रहा है, आप से कह रहा है देन्दा list price बताओ, अब सब बच्चे सोचो, list price मेरा कुछ भी हो, अगर मैं 10% discount दे रहा हूँ, तो कितना percent रह गया मेरा, list price को बच्चा बताएगा, list price का कितना percent, list price में से आपने 10% discount दे दिया, 90, 90% Shaba, जो भी मैंने आपसे काता, 90% of list price, तो ये मेरा selling price आ गया, yes or no, सब बच्चे बताओ, अच्छा, अब इदर देखो, अब नीचे वाले में से सोचो cost price, अगर cost price मेरा कुछ भी है, और उस पे मुझे 20% profit हो रहा है, तो मेरा selling price कितना हो रहा है, 120 percent of cost price, very good, 120 percent of cost price, तो क्या ये भी मेरा selling price है, जी sir, तो क्या ये दोनों equal होने चाहिए, 100 percent, हाँ बच्चों को समझ में आया या नहीं आया, 90 percent of list price is same as 120 percent of cost price, समझ में आ गया क्या, बस ये आंसर है, वैसे तो मैं इसको दूसरे तरह से भी solve कर दूंगा, 90 percent of list price is 120 percent of cost price, तो आप क्या करोगे, आप बच्चे 100 से 100 सौल करोगे, और 0 से 0 सौल करोगे, और 9 से 5 करोगे, और 12 5 जा 60 करोगे, तो final answer is 600, 600, तो आपको जो लिखना है, वो तो मैंने समझाने के लिए करा है, आपको तो ये एक line लिखनी थी, बस एक line, 90 percent of list price is 120 percent of cost price, सर सही है क्या, ये सर, अदर्वाइस आप क्या करते, पहले selling price निकालते, तो selling price आएगा, 20 percent, 90 रूपीज, तो 94 50 मैं एड करोगे, 540, 540, तो आपका आगया 540, अब 540 को list price के 10 percent के equal रोगे, तब solve करते हैं, तो उसकी जरुवती नहीं पड़ी है हमें, उसकी जरुवती नहीं पड़ी, चलो एक question और बताओ, उसकी शूफू देख एक चीज़ और देखे आप सब बचे ये भी आप से पूछता है हमारे पास क्या होता है हमारे पास एक होता है successive discount कभी-कभी आपने देखा होगा sale 60% plus 40% कभी ये लिखा होता है तो इसका क्या मतलब होता है इसका मतलब ये नहीं है कि आपको 60 plus 40 100% फिरी आपको मिल रहा है इसका मतलब होता है कि आपका कोई भी list price है कोई भी list price है मालो list price है 100 रुपीज तो उस पे पहले आपको discount 60% मिलेगा फिर आपको discount 40% मिलेगा दोनों एक साथ प्लस करके नहीं मिलेंगा successive हैं एक के बाद एक तो अगर हमारा जो list price 100 है प्लीज यान से देख लीजे तो पहले calculate होगा 60% आप सब बच्चे बताओ 100 का 60% क्या होता है 60 तो अब आपके पास बच्चे 40 अब आपको 40% discount मिलेगा तो इसे कहते हैं successive एक के बाद एक तो 40 रुपीज का 40% कितना होगा 16 तो 40 माइनस 16 क्या हुआ 24 24 तो यह मैं पास तो आपसे क्या पूछता है एक तो आपसे calculation पूछ सकता है कि 200 रुपे की चीज है 60-40% उस पे discount मिल रहा है बताओ कितने की मिलेगी दूसरा आपसे पूछ सकता है कि इसके equal single discount बताओ equal single discount तो अब आप खुद सोचो 100 रुपीज की चीज 100 रुपीज की चीज 24 में मिल रही है तो इसका मतलब कितना लैस हुआ 76 पर जब आप 100 पे calculate करते हो तो अपना percentage में आजाती है 76 पर सेंटेज में आपको मिला अजया समझ भी इसके चलो देखो चलो एक कुशन और देखो ये भी बहुत पूछता है ये हमारे पास है बहुत कुशन पूछा जाता है ये इस तरह का cost price of 10 article is equal to selling price of 15 articles cost price of 10 article is equals to selling is equals to the selling price what is the profit or loss percent मैं ये भी नहीं पता profit हो रहा है या loss हो रहा है समझने की कोशिश करिये सब बच्चे cost price of 10 is equals to selling price of 50 ठीक है सर्थ इसका क्या मतलब है अगर मैं आप से ये कहूं आप सब बच्चों से मैं अगर ये कहूं इतनी सी बात कहूं तो शायद आपको समझ में आना चाहिए है के बैसे काट जी बचिश है कर दस सामान खरीदने का जो पैसा है वो बराबरे ये 15 सामान बेचने के लेंगे आपने आपने तो यह प्रोथ अपगजी बात चलो मान लेते हम के बैट कोस्ट प्राइस औफ टैन ठीक है और सेर्फरी में खरीदे थे हैं सोच लीजे भी मैं आपको क्या लिगा और सेलिंग प्राइस ओफ फिफ्टीन अबजेक्ट्स अब आप सब बच्चे बताओ बिटे आपने मान लो आपने मान लो 20 चेयर खरीदी थी सपोस्ट करो ठीक है और 20 चेयर इसके हिसाब से इसके हिसाब से 400 रुपए की खरीदी होंगी यस और नो जब 10 अबजेक्ट का हमारा कॉस प्राइज 200 है तो 400 रुपए अब आपने उसमें से 15 चेयर बेंच दी और आपको पैसे कितने मिले 200 आपके पास चेयर बची 5 और अभी आपको 200 ही रुपए मिले हैं तो आपको प्रॉफिट हो रहा है लॉस हो रहा है हाँ भई सब बच्चे बताओ हमने 15 बेंचने के बाद 200 रुपए हासिल करें जबकि 10 खरीदी थी 200 रुपए गी तो इसका मतलब हमें 5 एक्स्ट्रा बेंचनी पड़ रही है तब हमारी अपनी कीमत वसूल हो रही है प्रॉफिट तो छोड़ो हमारे अपनी पैसे मिल जाएं तो हमें एक्स्ट्रा बेंचनी पड़ रही है तो पांच का नुकसान हो रहा है यह समझे अब पांच का नुकसान कब हो रहा है यह समझ लीजे पांच का नुकसान हो रहा है जब हम 15 बेंच रहे हैं अगर हम 15 ना बेंचते तो नुकसान कुछ और होता मान लिजे मैं आपसे कह दूं cost price of 10 is equals to selling price of 10 तो 10 खरी दी 10 बेंच दी तो कोई नुकसान नहीं लेकिन अगर मैं आपसे कहूं selling price of 12 तो अब 2 का नुकसान है लेकिन कब जब 12 बेंची तो कितनी sale कर रहे हो उस पे नुकसान होता है तो 5 का नुकसान है on selling 15 तो द्यान से देख लिजे एक line लिखने है बस loss percent is equals to loss of 5 on selling 15 how much on 100 इतना सा लिखना था बिटे बस बाकी सारी चीज तो समझाने के लिए थी answer is 5 by 15 into 100 तो 5 by 15 into 100 का मतलब 33 1 by 3 percent loss कुछ समझ में आया क्या loss होगा यहां द्यान से देख लिजे अब जरा द्यान से देखो मैं अगर आप से क्या कह रहा हूं question देख लिजे अब आप से कह रहा हूं cost price of 10 is equal to selling price of eight बताओ profit होगा या loss होगा profit होगा profit होगा profit होगा जाडिसर प्राफिट होगा कितने profit होगा कितने का profit होगा कुका कितने पेस्टने पेस्टने पेशे इतना लिखना है आपको? 2 x 8 x 100 So 2 x 8, 4 4 से कितना? 25 बाइस, सब को समझ में आया या नहीं आया? कहां बाकी बच्चों तो बोलने रहें हमने डबल क्लास ले ली थी के बच्चों को कुछ फायदा हो बाकी तो सब ऐसे ही नाराज बैटे वे हैं Ilma? Yes, तर आगे समझ में Very good, शाबच तेखो, अगर चीजे ना समझ में आया तो पूचा करो अगर मैं इसको ऐसे कहूं बेटे चीजों को अगर मैं ऐसे कहूं मानलो हम कह दें कि cost price of 10 Let cost price of one object is one rupees तो cost price of 10 object कितना हो जाएगा? हाँ भई? 10 rupees हो जाएगा? Yes or no? Yes sir अब आप से क्या कह रहा है कि cost price of 10 selling price of 8 के एकवल है तो as per question आपके पास क्या हो जाएगा selling price of 8 is equals to 10 rupees हो जाएगा क्यूंकि cost price or selling price दोनो same है तो selling price of 8 भी 10 हो जाएगा तो selling price of 1 कितना हो जाएगा? 10 by 8 10 by 1.25 तो 10 by 8 का मतलब 1.25 2.25 अब आप खुद सोचो बेटे जो चीज आपने एक रुपे की हरी दी ती आप sell कितने की कर रहे हो 1.25 तो profit कितना हुआ? 0.25 0.25 का कितने रुपे पे? एक रुपे पे इन 200 अब समझ में आया नहीं आया? तो जितना एक पे होगा उतना सब पे तो profit सीधा चीज तो इस तरह से calculate करना होता है लेकिन इसकी हमें जरूती नहीं है तो answer आगया 25% तो वो हमारा direct ऊपर आ रहा था कि 2 का profit हो रहा है आट बेंचने पे तो 100 बेंचने पे कितना होगा? तो यह हमारे पास था पुफवे अरे मिदे ला सब बच्चे बताओ कितना मजाक वाला question पूछा गया है LLB 2019 में कितना मजाक वाला question पूछा गया है सब बच्चे बताओ जली बताओ कितने सेकिड बताओ अब ऑन कोश्ट रुपी शिक्सिफूर आफ्टरे डिस्काउंट चिक है? डिस्काउंट के बाद शट की कोश्सिफ्ट उरे वाट वाद इट्स और इजनल प्राइस यह कह लिजे मार्क प्राइस कितना था जर अश्य रुपेश तिक हुआवाश लेकाए दो है वह यह सही तो तिक हुआवाश लेकाए रो हाँ बई सब बच्चे बताओ हमारा पास अगर 20% डिसकाउंट हो रहा है तो हमारा प्राइस कितना रह गया 80% है ना बई 80% किसका लिस्ट प्राइस का और 80% कितना है 64 सब बच्चे बताओ यही बात है ना हाँ यही बात है ना तो 0 से 0 8 से 8 और 8 टेंजा 80 तो आंसर आगे 80 इस तरह से एक लाइन लिखनी थी यह LLB का गोश्चन है 2019 जामिया लो पोश्चन है और लात है धन्हल्स ऐाख़अ खाल यहीजिगश्ट nuclear किम्हार आश्प ट्राइस वेश्चन है बड़े प्रहते है वे जड़े कर दो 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 जो सब बच्चे बताओ इसको कैसे करोगे यह मताजर बोड़ाना कर दो फित forcément거jangths अज़ाना किन आपरा रचरों में अपCloud कि आपकी आपकी जल सवावा ही कर थल सकार भी माला कर दो कर दो स 누र सक दो कि इच人ा है